In the circuit shown current flowing through 25 volt cell, क्या पता करना है इस सर्किट के अंदर करंट फ्लोइंग थ्रू 25 वोल्ट। तो 25 वोल्ट कहाँ है? ये 10 वोल्ट, 5 वोल्ट, 20, 20। क्वेश्चन गलत है क्या? सही है ना? बैटरीज बराबर है? Sorry, this is 30 volt, sorry one second, 30 volt. हमको पता करना है 25 वोल्ट में से करंट फ्लोइंग, करंट कितना बह रहा है। शुरू करते हैं। हम ऐसा मान लेते हैं 25 वोल्ट में से करंट कितना बहा, ऐसा कंसीडर करते हैं। ये हमारा प्योर कंसीडरेशन है कि यहाँ पे करंट बह रहा है आई के बराबर, ठीक है। इसको नाम दे देंगे A B C D E F G H I और जे। यहाँ पे करंट आई बह रहा था, तो यहाँ इस जंक्शन पे इनकमिंग करंट कितना होगा? आई के बराबर, ठीक है। मान लेते हैं नीचे की तरफ गया आई वन क्वांटिटी का करंट, आगे की तरफ गया आई टू क्वांटिटी का करंट। आप बोलेंगे इसको आई टू क्यों लिखना, आई माइनस आई वन लिख लो, लेकिन आगे भी करंट डिवाइड होगा तो वो कैलकुलेशन थोड़े मुश्किल हो जाते हैं, इसलिए बेटर वे में इसको आई टू ही लिखना प्रेफर करेंगे हम। यहाँ पे कितना आया सी पर? आई टू आया। आई टू यहाँ थोड़ा जाएगा, मान लेते हैं कितना गया, आई थ्री गया, और आगे कितना गया, आई फोर गया। यहाँ पर आई फोर आ गया, मान लेते हैं नीचे कितना गया, आई फाइव, आगे कितना गया, आई सिक्स, यहाँ कितना आया, आई सिक्स, तो नीचे कितना गया, आई सेवन नहीं होता क्या? नहीं होता, यहाँ तो हो रहा था ना। अच्छा यहाँ पे ब्रांच ही नहीं है तो करंट डिवाइड ही नहीं होगा, तो आई सिक्स आ रहा है तो यहाँ भी आई सिक्स, यहाँ भी आई सिक्स, अब यहाँ पे कितना आ गया आई सिक्स, ऊपर से कितना आया देखो आई फाइव आ रहा है, आई फाइव और आई सिक्स मिलकर कितना बन जाएगा आई फोर। यहाँ पे आई फोर आया, ऊपर से कितना आया आई थ्री, आई थ्री और आई फोर मिलकर बन जाएगा आई टू, यहाँ पे आया आई टू, ऊपर से आया आई वन, दोनों मिलकर बन जाएँगे जी 12 एम्पियर आ रहा है। वाओ। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अप्लाई करेंगे Kirchhoff's voltage law at junction A B I J A. चलेगा? ए बी देखो, ये ए से बी गया, बी से आई तक आया, आई से जे और जे से वापस ए के ऊपर। चलो शुरू करो। ये जंक्शन बराबर है, करंट ऐसे फ्लो कर सकता है, जंक्शन हो सकता है, ठीक है। ए से बी में कुछ हुआ, कुछ भी कुछ भी नहीं हुआ। बी से आई तक जाने में आप डायरेक्शन ऑफ़ करंट में मूव कर रहे हैं ना, देखो बी से आई में तो हम यहाँ पे तो रेजिस्टेंस नीचे है। चलो ये ये है हमारा बैटरी का निगेटिव और ये है तो बी से आई तक मूव करने में आप निगेटिव से पॉजिटिव मूव कर रहे हैं या पॉजिटिव से निगेटिव? आप कहाँ से कहाँ मूव कर रहे हैं? बी से आई की तरफ़ मतलब बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ़ मूव कर रहे हैं। मतलब कितना हो जाएगा पोटेंशियल निगेटिव या पॉजिटिव? पोटेंशियल आ जाएगा पॉजिटिव। तो क्या लिखूं? प्लस थर्टी, ठीक है। अब क्या होगा? ये 11 ओहम के अंदर से कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगा। आप डायरेक्शन ऑफ़ करंट में चल रहे हैं ना, इसलिए आपको क्या लेना चाहिए? माइनस। करंट कितना फ्लो हो रहा है इस ब्रांच में से? I one. तो क्या लूँ? Minus I one times of resistance कितना है? 11। यहाँ तक आ गए। अब कहाँ से कहाँ चलो? आई से जे तक, कुछ भी नहीं, और जे से वापस ए में। तो आप कहाँ से कहाँ जा रहे हैं? बैटरी के निगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल, मतलब कितना आएगा यहाँ पे? प्लस वाला 25। तो लिख लो plus twenty five is equal to zero. ठीक है, ठीक है। इसको मैं और एक बार लिख रहा हूं, कितना हो जाएगा? Plus thirty minus eleven I one plus twenty five is equal to zero. Twenty five plus thirty कितना? पच्चीस और तीस, पचपन। तो क्या हो गया? फिफ्टी फाइव। ये माइनस वाला इलेवन आई वन उस तरफ़ चला जाएगा तो हो जाएगा प्लस वाला इलेवन आई वन। तो क्या यहाँ से I one का वैल्यू मिल सकता है? I one is equal to five ampere. Positive आया ना, इसका मतलब क्या है? हमने जो सोचा था वो सही था। आगे बढ़ते हैं। अब हम अप्लाई करेंगे के वी एल एट जंक्शन। कौन से जंक्शन के ऊपर? जंक्शन बोल रहा हूं मैं, जंक्शन थोड़ी होता है यहाँ पर, लूप होता है। तो लूप कौन सा कंसीडर करें? अब हम लूप कंसीडर करेंगे ए से बी, बी से सी, सी से एच, एच से आई, आई से जे और जे से वापस बन गया लूप। मेरा साथ दे प्लीज। ए से बी के अंदर कुछ है? कुछ भी नहीं। बी से सी में कुछ भी नहीं। आप जा रहे हैं सी से एच तक, बैटरी के पॉजिटिव से निगेटिव टर्मिनल तक, तो क्या लेना चाहिए? माइनस कितना? 20। ये 20 कहां से आया? बैटरी का पोटेंशियल 20 है, दिया हुआ है। अब आप डायरेक्शन ऑफ करंट पे चल रहे हैं या ऑपोजिट डायरेक्शन में? डायरेक्शन ऑफ करंट पे चल रहे हैं, तो क्या लेना चाहिए? माइनस। कितना माइनस? करंट है I three और रेजिस्टेंस है 5, मुझे 50 दिख रहा था। उसके बाद यहां तक आ गए, यहां से यहां कुछ भी नहीं है। उसके बाद आप यहां से वापस ए पे जा रहे हैं, तो निगेटिव से पॉजिटिव, तो क्या लेना चाहिए? प्लस ट्वेंटी फाइव और इक्वल टू जीरो। ठीक है, सो ट्वेंटी फाइव और माइनस ट्वेंटी, इसको मैं ऐसा लिख लूं, प्लस वाला twenty five as it is, minus वाला twenty as it is, minus वाला five I three is equal to zero. Equation में कोई चेंज हुआ? कुछ भी नहीं, वही इक्वेशन है। ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी कितना? फाइव, माइनस वाला उधर जाकर हो जाएगा five I three, that gives I three is equal to one ampere.
ओके, नेक्स्ट, अब केवीएल अप्लाई करो, कहां पर? लूप बताओ, ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से जी, जी से एच, आई, जे और वापस ए पर। मेरा साथ दीजिए प्लीज। ए से बी में कुछ है? कुछ भी नहीं। बी से सी में कुछ भी नहीं, सी से डी में कुछ भी नहीं। आप यहां से यहां आ रहे हैं तो बैटरी के निगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल तक, तो कितना लेना चाहिए? प्लस वाला फाइव। अब ये डायरेक्शन ऑफ करंट में मूव कर रहे हैं, डी से जी में, ऊपर से नीचे, मतलब डायरेक्शन ऑफ करंट में है, तो क्या लेना चाहिए? Minus I five times of resistance कितना? टेन। आप यहां तक आ गए, यहां से यहां कुछ भी नहीं, यहां से वापस चलो, निगेटिव से पॉजिटिव, तो क्या आना चाहिए? प्लस वाला twenty five is equal to zero. Three. अच्छा आंसर बोल रहे हैं क्या आप? ओके, सो ये फाइव और ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा? Thirty is equal to minus I five into ten उधर चला जाएगा, तो कितना हो गया? I five into ten, that gives I five is equal to three ampere. ये भी पॉजिटिव आया, मतलब हम जो कंसीडर कर रहे थे वो सही था। अगर आपके कंसीडरेशन सही आते हैं तो इसके माने ये नहीं है कि आप बहुत होशियार है, मतलब ये है कि अल्लाह ताला आप पर रहीम है। ऐसा नहीं होता कि आपका आंसर निगेटिव आ गया तो अरे हम क्या गुनाह करें, निगेटिव आंसर आ रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ठीक है, हमको I one भी मिल गया, I three भी मिल गया, आई फाइव भी मिल गया। आई सिक्स मिल जाए तो काम बहुत अच्छा हो जाए। आई सी के लिए आ, हम के वी एल अप्लाई करेंगे, के वी एल टू लूप, कौन सा loop? A B C D E F G H I J K L M A, उस पर अप्लाई कर लिए के वी एल। शुरू करो, ए से बी में कुछ भी नहीं, बी से सी में नहीं, सी से डी में नहीं, डी से ई में कुछ भी नहीं। अब यहां से जाना है ई से एफ करंट की डायरेक्शन में, और आप जा रहे हैं बैटरी के पॉजिटिव से निगेटिव टर्मिनल, तो क्या लेना चाहिए? माइनस टेन। करंट की डायरेक्शन में जा रहे हैं तो क्या लेना चाहिए? माइनस साइन। करंट कितना बह रहा? आई सिक्स बह रहा, और रेजिस्टेंस कितना है? फाइव का है। आप यहां तक आ गए, वापस यहां, उसके बाद प्लस वाला twenty five is equal to zero. Plus वाला ट्वेंटी फाइव कैसे आया? आप जे से ए तक जा रहे हैं, मतलब निगेटिव से पॉजिटिव। आखिर इंसान का जो इख्तिताम होता है वो काबिल भरोसा होता है। इंसान कितना भी नेक हो, मौत ईमान की हालत पे आना चाहिए। तो दुआ भी करना चाहिए हमने कि अल्लाह हम, हमें ईमान की हालत पे मौत दे। ये, ये बहुत अहम बात है, बंदा अच्छी हालत पे मरना चाहिए। देखो कितना बड़ा बैटरी था, लेकिन टर्मिनल पॉजिटिव था तो पॉजिटिव आया, निगेटिव रहता तो निगेटिव आ जाता। इख्तिताम बहुत जरूरी है। ट्वेंटी फाइव माइनस टेन कितना हुआ? Fifteen minus five I six is equal to zero, that means fifteen is equal to five I six, I six is equal to five one जा फाइव थ्री जा, तो आई सिक्स का वैल्यू आ जाएगा थ्री एम्पियर। हम ये क्या खेल खेल रहे हैं? करंट फ्लो क्या से ये, ये ट्वेंटी फाइव इस वोल्ट में से कितना करंट बह रहा, कितना करंट बह रहा? आई के बराबर। तो हमको आई पता करना है ना, आई पता करना है, तो आई को क्या लिख ले?
आई किसके बराबर होगा? I one और आई टू के बराबर होगा। देखो ये टोटल करंट I आया था, यहाँ कितना गया? I one और यहाँ कितना गया? आई टू। तो आई टू और I one को मिला लो तो आई मिल गया। हमको इंफॉर्मेशन किसकी है? I one पता है, I one पता है, आई टू पता है? नहीं पता, ठीक है, आई टू नहीं पता। तो क्या आई टू को हम किसी और तरीके से लिख सकते हैं? I one ऐसे ही रहेगा, आई टू यहाँ देखो, यहाँ पर आई टू आया, कितनी जगह डिवाइड हुआ? दो जगह पर। तो क्या मैं आई टू को I three plus I four लिख सकता हूँ अकॉर्डिंग टू के सी एल? तो आई टू की जगह क्या लिख लो? I three plus I four. क्या हमको I three पता है? हाँ जी I three पता है, आई फोर पता नहीं है, आई फाइव पता है। तो आई फोर को कन्वर्ट करो, आई फोर क्या में कन्वर्ट होगा? I five plus I six. तो मिल गई equation I one plus I three plus I five plus I six. क्या सारे डाटा अवेलेबल है? कितना कितना है? सारा है अवेलेबल। चलो I one का वैल्यू कितना? फाइव और I three का वन, वन है, वन और इसका थ्री और इसका थ्री, कितना हो जाएगा? पांच और एक छह और छह बारह, मतलब आंसर आ जाएगा ट्वेल्व एम्पियर। तो बैटरी से डिलीवर होने वाला करंट हो जाएगा ट्वेल्व एम्पियर का। ठीक है।